नमस्कार, मैं हूँ Sandip Kumar. आप सभी का AROMA SCIENCE CLASS में स्वागत करता हूँ। आज का टॉपिक है WORK/PART-2, जिसे PHYSICS के अंतर्गत रखा गया है। इस टॉपिक के अंतर्गत बहुत सी बातें हैं जिसे पहले के एजुकेशनल वीडियो में रखा गया, बताया गया है। इस वीडियो में, एजुकेशनल वीडियो में आप लोगों को NATURE OF WORK के बारे में बताया जाएगा। सबसे पहले हम लोग चलते हैं, थोड़ा मैथमेटिक्स को देखते हैं, मैथमेटिक्स को पढ़ते हैं। जैसे हम लोग जानते हैं ट्रायंगल, त्रिभुज, तीन भुजाओं से बनी हुई आकृति को त्रिभुज कहते हैं, इंग्लिश में ट्रायंगल कहते हैं। ट्रायंगल के अंतर्गत हम लोग कई प्रकार के ट्रायंगल्स जानते हैं, पढ़े हुए हैं। उनमें से एक महत्वपूर्ण ट्रायंगल है राइट एंगल्ड ट्रायंगल। ऐसा ट्रायंगल जिसका एक कोण 90 डिग्री के बराबर हो, वैसे ट्रायंगल को, तीन भुजाओं से घिरी हुई आकृति को हम लोग राइट एंगल ट्रायंगल कहते हैं। 90 डिग्री के सामने जो भुजा होती है, सबसे लंबी भुजा होती है, उसे हम लोग हाइपोटेन्यूज कहते हैं, हिंदी में कर्ण कहते हैं। और 90 डिग्री जो भुजा, जो भुजा 90 डिग्री बनाती है कोण, खड़ी भुजा जो होती है, वर्टिकल जो होती है, उसे हम लोग परपेंडिकुलर कहते हैं, हिंदी में लंब कहते हैं। और यह लंब जो भुजा होती है वो हमेशा थीटा के अपोजिट होती है। एक भुजा जो होती है वो पृथ्वी के समांतर होती है, हॉरिजॉन्टल होती है, उसे हम लोग बेस कहते हैं, आधार कहते हैं हिंदी में। तो जैसे आप लोगों को दिखाया गया है, यह एक त्रिभुज है, B A C right angle triangle है, जिसमें angle B A C equal to 90 degree, जबकि ए बी सी को हम लोग थीटा से निरूपित किए हैं, दर्शाए हैं। ए बी आधार है, ए सी हाइपोटेन्यूज कर्ण है और ए सी परपेंडिकुलर है, लंब है।
और हम लोग जब वर्क चैप्टर पढ़ते हैं तो कॉस थीटा का चर्चा पहले वाले वीडियो में हमने किया है। कॉस थीटा के मद्देनज़र हम लोग इस वीडियो को बनाए हैं और आप लोगों के बीच रखा गया है, जो इस प्रकार है। जैसे कॉस थीटा का मतलब होता है कोसाइन ऑफ एंगल थीटा और कॉस थीटा इक्वल टू होता है आधार बट्टा कर्ण, means base divided by hypotenuse. Base को हम लोग बी से निरूपित करते हैं और हाइपोटेन्यूज को एच, एच से निरूपित करते हैं, एच से। तो हम लोग थोड़ा कॉस थीटा के अंतर्गत थीटा का जो मान है जीरो रखते हैं, तीस डिग्री रखते हैं, पैंतालीस डिग्री रखते हैं, जीरो डिग्री रखते हैं, साठ डिग्री रखते हैं, नब्बे डिग्री रखते हैं, एक सौ बीस डिग्री रखते हैं, एक सौ पैंतीस डिग्री रखते हैं, डेढ़ सौ डिग्री रखते हैं, एक सौ अस्सी डिग्री रखते हैं, दो सौ सत्तर डिग्री रखते हैं और तीन सौ साठ डिग्री भी रखते हैं। और देखते हैं जो हम मान रखे हैं उसका वैल्यू क्या-क्या आता है। जैसे याद करने वाला चीज़ है, जैसे कॉस जीरो डिग्री बराबर one, cos thirty degree equal to root three divided by two, cos forty five degree equal to one by root two, cos sixty degree बराबर one by two, cos ninety degree बराबर zero, cos one twenty degree बराबर minus one by two, cos one thirty five degree equal to minus one divided by root two, cos डेढ़ सौ degree equal to minus root three divided by root two, cos one hundred eighty degree बराबर minus one, cos two seventy degree equal to zero और cos three sixty degree equal to one. ये सब थोड़ा हम लोग याद कर लेते हैं और याद करना भी चाहिए, जानना जरूरी है। तो हम लोग अब चलते हैं वर्क की ओर, है ना। वर्क का परिभाषा पहले के वीडियो में दिया जा चुका है, इस वीडियो में सिर्फ सूत्र को लिया जाता है। जैसे वर्क इक्वल टू क्या हो गया, F above arrow dot S above arrow. F से हम लोग फोर्स अप्लाइड को डिनोट करते हैं और एस से हम लोग डिस्प्लेसमेंट को, विस्थापन को निरूपित करते हैं। जब डॉट को हटा दिया जाता है तो जो फॉर्मूला बनता है वो क्या होता है, F S cos theta. We know that work done is a scalar quantity. हम लोग जानते हैं कि वर्क जो है, कार्य जो है वो स्केलर क्वांटिटी है, इसलिए इसका वैल्यू जो है वो पॉजिटिव हो सकता है, प्लस वाला हो सकता है, निगेटिव हो सकता है, माइनस वाला हो सकता है या प्राय ज़ीरो भी हो सकता है। हाँ, कैसे, ये बहुत बड़ा प्रश्न है कि कैसे हो सकता है, क्यों होगा, ये बड़ा ज़रूरी है, जानना ज़रूरी है। अब देखिए, बताया जाता है if the value of theta is equal to zero degree या greater than zero degree but less than ninety degree. बोला जाता है यदि थीटा का वैल्यू जो है, मतलब थीटा के, के बदले जो हम रखते हैं, मान जो रखते हैं, जैसे थीटा का ज़ीरो डिग्री रखते हैं या ज़ीरो डिग्री से ज़्यादा रखते हैं लेकिन नब्बे डिग्री से कम रखते हैं, तो क्या होता है, वर्क जो होता है, वर्क डन जो होता है वो पॉजिटिव होता है। कहने का मतलब थीटा का theta equal to zero degree या less than ninety degree means acute angle. Acute angle को हम लोग हिंदी में कहते हैं न्यून कोण। Then cos theta is positive, hence work done is positive. अब एग्जाम्पल लेते हैं, जैसे बोला गया है when a body falls freely under the action of gravity, when a body falls freely under the action of gravity, तब क्या होता है, थीटा बराबर जीरो डिग्री और कॉस थीटा बराबर कॉस जीरो डिग्री, और कॉस जीरो डिग्री का मान यहाँ पर क्या रखा गया है, वन, हाँ प्लस वन है, इसलिए क्या हो गया, in this case work done is positive. देखिए आगे फिर हम लोग चलते हैं, थोड़ा सा एक एग्जांपल और रखते हैं। If we stretch a spring, यदि हम किसी स्प्रिंग को स्ट्रेच करते हैं, खींचते हैं, तो work done by stretching force is positive. क्या होता है, वर्क डन जो होता है, हाँ, खींचने वाले बल, जो खींचने में जो बल लगा है, हाँ, वो क्या होता है, स्ट्रेचिंग फोर्स के द्वारा जो काम किया गया है वो पॉजिटिव होता है। अगला देखिए, when a gas is filled in a cylinder fitted with a movable piston is allowed to expand. कह रहा जब हम कोई गैस को सिलेंडर में फिट करते हैं, मतलब भरते हैं, सॉरी भरते हैं, और वो सिलेंडर में मूवेबल पिस्टन लगा होता है, तो वो क्या करता है, गैस को फैलने में अलाउ करता है, है ना, स्वीकृति देता है। तो work done by gas is positive. अब देखिए साधारण बात हम लोग समझते हैं, एक फिगर के माध्यम से समझते हैं, समझने में आसानी होगी, ठीक है। जैसे कोई ऑब्जेक्ट है, रखा हुआ है, ऑब्जेक्ट पृथ्वी पर रखा हुआ है, लेवल पर रखा हुआ है, यदि हम उस पर बल लगाते हैं, हाँ, तो बल बल लगाते हैं, बल लगाते हैं तो जिस ओर बल लगाते हैं उसी ओर वस्तु का जब डिस्प्लेसमेंट होता है, विस्थापन होता है, तो इससे क्या पता चलता है? बल और विस्थापन एक ही दिशा में हुआ है। तो ऐसे में क्या होता है, वर्क डन जो होता है पॉजिटिव होता है और positive work done accelerates a body, क्या करता है, बॉडी की गति को बढ़ाता है। कहने का मतलब है velocity of the body increases, मतलब बॉडी का जो वेग होता है वो बढ़ जाता है, वृद्धि कर जाता है। अब हम लोग पढ़ते हैं negative work done. Work done सूत्र से work done equal to F पर एबव एरो डॉट एस पर एबव एरो इक्वल टू क्या हो गया, डॉट हटा दिए तो F cos F S cos theta if the value of theta is 91 degree to 180 degree, cos theta is negative, hence work done is negative. कहने का मतलब, इसका मतलब ये हुआ कि जब थीटा का डिग्री में हम अगर रखते हैं 91 से लेकर 180 डिग्री तक कहीं भी रखते हैं तो इस अवस्था में वर्क डन जो होगा वो निगेटिव होगा। कहने का मतलब theta equal to above 90 degree और इक्वल टू 180 डिग्री, तो वर्क डन क्या होगा, निगेटिव होगा। अब साधारण सा एक फिगर के माध्यम से हम लोग समझते हैं। एक तरफ बल लग रहा है, वहाँ स्ट्रांग मैन है, ताकतवर आदमी है, और उसके विपरीत जो बल लग रहा है उधर वीक पर्सन है, स्ट्रांग मैन के अपेक्षा जो है कमजोर है व्यक्ति है, और बीच में कोई वस्तु है, उस वस्तु पर मतलब दोनों तरफ से वो बल लगा रहे हैं। तो सामान्य बात है कि मजबूत व्यक्ति जो है वो कमजोर व्यक्ति की ओर वस्तु को धक्का दे देगा, डिस्प्लेसमेंट करा देगा। इस तरह का जो यहाँ पर वर्क होता है वो निगेटिव होगा, क्योंकि यहाँ थीटा का 180 डिग्री होता है, थीटा 180 डिग्री के बराबर होता है और 180 डिग्री का मान क्या होता है, हाँ, माइनस वन होता है, इसलिए वर्क डन क्या होगा, निगेटिव होगा। सेम उसी तरह का दूसरा भी एग्जाम्पल आपको फिगर के माध्यम से नीचे दिया गया है, इसमें भी क्या होगा, वर्क डन क्या होगा।
वर्क डन क्या होगा? यहाँ सॉरी थोड़ा सा यहाँ गलती हुआ है। हाँ एल्डर सन यहाँ पर है, बड़ा बेटा है। हाँ फोर्स यहाँ लगा रहा है, इधर हाँ वस्तु पे लगा रहा है, इधर यंगर सन इधर है। यदि यंगर सन अगर छोटा वाला बेटा अगर बुलंद है, मजबूत है, तो वो क्या कर देगा? एल्डर सन की ओर वस्तु को डिस्प्लेस करा देगा, हाँ स्थानांतरित करा देगा, और यहाँ भी वर्क डन क्या होगा? निगेटिव होगा। चलिए आगे हम लोग देखते हैं थोड़ा और एग्जाम्पल देखिए। अब एग्जाम्पल देख लेते हैं। एग्जाम्पल से पहले जो बात यहाँ लिखा हुआ दिख रहा है वो यह है, if theta is obtuse angle means theta is greater than 90 degree, तो cos theta is negative, therefore work done is negative. Example देख लेते हैं। When brakes are applied on a moving car, कोई चल रही कार में जब हम ब्रेक लगा ब्रेक लगाया जाता है, work done by the braking force is negative. Braking force के द्वारा जो कार्य होता है वो क्या होता है? निगेटिव होता है। और एक नोट में हम लोग इस बात को भी ध्यान में रखते हैं, negative work retards the body, that means velocity of the body decreases. ठीक है, इस यहाँ पर क्या होता है, बॉडी का जो वेलोसिटी है वो घटता है। अब हम लोग चलते हैं जीरो वर्क। हम किस अवस्था में कार्य को जीरो मानते हैं साइंस की भाषा में, यहाँ हम लोग थोड़ा देखते हैं। When force applied equal to zero, चाहे तो जैसे फोर्स और डिस्प्लेसमेंट की बात होती है, दोनों में से कोई एक अगर जीरो हो जाता है, चाहे फोर्स जीरो हो जाए, बल लगे ही ना, बल लगाया ही ना जाए, या फिर बल लगाया जाए डिस्प्लेसमेंट ही ना हो, तो डिस्प्लेसमेंट यहाँ क्या हो गया, जीरो। या बल ही ना लगाया गया, हाँ ना वस्तु में डिस्प्लेसमेंट हुआ, तो दोनों क्या हो गया, बल और डिस्प्लेसमेंट दोनों जीरो हो गया। हाँ, इस अवस्था में हम लोग क्या कहेंगे, वर्क डन क्या हुआ, जीरो हुआ। वर्क डन क्या हुआ, जीरो हुआ। एक और अवस्था है कि जब हम बल लगा, जब जब फोर्स और डिस्प्लेसमेंट के बीच थीटा जो होता है वो 90 डिग्री के बराबर होता है, तब cos theta equal to cos 90 degree, और cos 90 degree का मान क्या होता है, जीरो होता है, और इस अवस्था में वर्क डन क्या होता है, जीरो माना जाता है। अब कोई वस्तु है, फिगर के माध्यम से देखते हैं, अब कोई वस्तु है, रखी हुई वस्तु है, और हम वर्टिकली उस पर फोर्स लगाते हैं।
जब लगाते हैं 90 डिग्री यहाँ बना, तो यहाँ भी क्या होगा, वर्क डन क्या हुआ, ज़ीरो हुआ। अब एग्जाम्पल देखते हैं। When we push hard against a wall, जब हम खड़ी दीवार, मजबूत दीवार पर जब हम पुश करते हैं, धक्का देते हैं, बल लगाते हैं, और वो वाल जो है, दीवार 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 जो है वो नहीं गिरता है, ज्यों का त्यों रहता है। इस अवस्था में भी हम क्या कहते हैं, यहाँ वर्क डन ज़ीरो हुआ। लेकिन एक बात है, बल लगाने वाला जो व्यक्ति होता है वह अपने हाथों का प्रयोग किया है, मसल्स का प्रयोग किया है, काफ़ी प्रयास किया है, इस अवस्था में क्या होगा, वह थक जाएगा, उसको थकावट महसूस होगी। अब देखिए, कोई कूली है, कोई कूली है और स्टेशन पर वह हॉरिजॉन्टल लेवल पर है ना, हॉरिजॉन्टल प्लेटफॉर्म पर अपने सर पर, सिर जो है ना उस पर, ऊपर पर अगर हाँ लोड को रखे हुए है, बक्सा रखे हुए है और वो जा रहा है, तो वहाँ भी हम क्या कहेंगे, कूली के द्वारा साइंस की भाषा में जो वर्क डन हुआ वो ज़ीरो हुआ। लेकिन एक बात याद रखिएगा हमेशा, ठीक ना, कि कूली को पैसा ज़रूर दे दीजिएगा, मजदूरी ज़रूर दे दीजिएगा, नहीं तो लड़ाई करेंगे वो, ठीक ना, हाँ ठीक ना, आपका अपमान होगा, ठीक ना। एक जगह से दूसरे जगह वो सामान पहुँचा देंगे तो उनको पैसा ज़रूर दे दीजिएगा, उनका मजदूरी ज़रूर दे दीजिएगा। लेकिन जब वही कूली प्लेटफॉर्म पर से होते हुए अगर वो सीढ़ी के सहारे अगर सीढ़ी पर चढ़ता है, एक दो तीन चार दस सीढ़ी पर चलता है, चढ़ता है, तो वहाँ पर हम वर्क को शून्य नहीं बताएँगे, ज़ीरो नहीं हुआ, वहाँ पर वर्क हुआ, पॉजिटिव वर्क हुआ। और उसका सूत्र क्या है, M G H, M G H, W equal to mass into G into height. G का मतलब मान कितना होता है, nine point eight metre per second होता है। और हम करके यहाँ जो निकालेंगे वह क्या होगा, पॉजिटिव वर्क होगा। अब आगे देखते हैं, work done on a body moving in a circular path. अब कहा जा रहा है किसी सर्कुलर पाथ पर किसी बॉडी का मूवमेंट होना, चलना, है ना, वहाँ पर वर्क डन क्या होगा, ज़ीरो होगा। क्यों? सेंट्रीपेटल फोर्स की वजह से होगा, सेंट्रीपेटल फोर्स की वजह से होगा, इसलिए ऐसा होता है। अब देखिए अगला एग्जाम्पल है, the effort done by the moon as it orbits the earth is also zero. देखिए अब कह रहा है मून जो इफोर्ट लगाता है मतलब डन होता है चंद्रमा के द्वारा। क्या करने में? पृथ्वी के चारों ओर ऑर्बिट करने के लिए, है ना? ऑर्बिट होने के लिए, घूमने के लिए। तो वहाँ भी क्या होता है है ना? The effort done by the moon is zero. आज आपको इस वीडियो के माध्यम से नेचर ऑफ़ वर्क के बारे में PHYSICS के अंतर्गत बताया गया है, जो महत्वपूर्ण है। वीडियो अच्छा लगे तो इसे दूर दूर तक अपने मित्रों तक शेयर करें, पहुंचाएँ, लाइक करें, सब्सक्राइब करें और कोई कमेंट्स बने तो उसे कमेंट्स बॉक्स में लिखें। इसी के साथ आप सभी का धन्यवाद।